क्या आपको पता है stethoscope का आविष्कार क्यों और किसने किया? लिनेक ने stethoscope का आविष्कार 1816 में किया। stethoscope के आविष्कार से पहले डॉक्टर किसी मरीज़ की जाँच के लिए उसके सीने के पास कान लगाकर उसकी धड़कनें सुनते थे। जब लिनेक हार्ट की समस्या से जूझ रही एक महिला की जाँच कर रहे थे तो उन्हें उसके सीने पर कान रखने में शर्म महसूस हुई। उन्होंने कागज़ को मोड़कर एक ट्यूब बनाई जिसका एक छोर महिला के सीने पर रखा और दूसरा छोर अपने कान पर, और इसी वजह से उन्हें stethoscope बनाने की प्रेरणा मिली।